नमस्कार दोस्तों आपका हमारे चैनल TechPoynter में बहुत दोश्वागत हैं आज मैं आपके लिए एक special वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें मैं आपको आपके computer के अंदर window installed कैसे की जाती है इसके विसे में point to point बताऊंगा इस काम को करने के लिए आपके पास दो तीन चीजें होना बहुत जरूरी है इसमें सबसे पहली चीज है ISO file वह से लोग यह सोच रहे होंगे यह ISO file क्या है तो यह ISO file क्या है और यह कैसे बनाई जाती है इसके विसे में भी मैं इसी वीडियो में आपको बताऊंगा मैं आपको पता दूँ यहाँ पर window दो तरीकों से install होती है या तो आपके पास bootable DVD होना चाहिए या फिर आपके पास bootable pen drive होना चाहिए यदे आपके पास bootable DVD है तो आप उसी से ISO file बना कर बड़े आराम से bootable pen drive बना सकते हैं इससे आप बिना DVD या बिना DVD writer के आराम से window install कर सकते हैं क्योंकि आजकल जितने भी नए computer सा रहे हैं उनके अंदर DVD writer नहीं होता है इसलिए आपको USB से किस तरह से आप अपनी pen drive को boot करा कर आराम से window install कर सकते हैं इसके विसे में पता होना चाहिए यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ और बता दूँ window install होने के बाद यहाँ पर drivers की जरूत पड़ती है यहाँ पर जितने भी पुराने computer साते थे या फिर laptop आते थे उनके साथ में हमेशा company एक DVD प्रोवाइड करा दी थी जिसमें उस laptop या उस computer के driver होते थे अगर आजकल company ओने यह DVD प्रोवाइड कराना बंद कर दिया है और यहाँ पूरे driver online उपलब्द होते हैं अब जब से यह जो driver हैं वो online हो ले लगे हैं लोगों को दिक्कत आने लगे है क्योंकि यहाँ नया computer जिसके पास रहता है उसको तो online मिल जाते हैं मगर जब आदमी second hand laptop या फर computer दूसरे से खरीता है तब वह उसका password तथा login ID नहीं बताता है और इन drivers को install करने बहुत बड़ी समस्या आती है इन drivers को और भी कई तरीकों से install किया जा सकता है जिसमें कई सारे packs आते हैं जो के एक दम फ्री हैं जिनका नाम है driver pack solution और दूसरा है snappy driver इसके जरी आप किसी भी computer में बड़े आराम से उसके drivers install कर सकते हैं और window installation के बाद जितनी भी समझें आती हैं जैसे कि आपकी USB काम नहीं करती है या फिर आपका mouse काम नहीं करता है या फिर आपकी screen का जो size है या फिर आपकी screen का जो font size है वह छोटा बड़ा या फिर कुछ भी आता है इन सब को ठीक करने के लिए उसके अंदर drivers install किये जाते हैं यह drivers किस तरह से install किये जाते हैं इसके विसे वीडियो में आपको मैं बताऊंगा तो चलिए चलते हैं इस screen के उपर दोस्तों मैं आ गया हूँ अपने desktop के screen पर यहाँ पर मैं आपको बता दूँ आपके पास window का जो भी software है चाहे आप market से लेके आए हैं चाहे आपने किसी website से download किया है उसको यहाँ पर copy करने के बाद इस तरह से आप रख लें जिस तरह से मैंने रखा है मैं आपको इसके बाद में इसका ISO फाइल किस तरह से बनाया जाता है इसके बारे में बताता हूँ आप यहाँ पर अपने Chrome ब्रावजर में जाने के बाद यहाँ पर सर्च करें image IMAGE burner देखे यहाँ पर आ रहा है आदा official image burner इस पर क्लिक करें यहाँ पर आप थोड़ा scroll down जाने के बाद आपको एक option मिलेगा यहाँ पर देखे यह लिखा हुआ है click here to download इस पर क्लिक करें और इसके बाद में सबसे last में है mirror save and provided by image burner इस पर जैसे आप क्लिक करोगे तो आपका जो software है बोड डाउन्लोड होने लेगा मैं कर देता हूँ देखे इस तरह से यहाँ पर देखे डाउन्लोडिंग शुरू हो गई है क्योंकि मैंने यह setup पहले ही download कर रहता है मैं इसको cancer कर देता हूँ और यह setup आपको दिखाता हूँ यहाँ पर देखिए यह download होने के बाद कुछ इस तरह से आपके सामने दिखेगा इसको आप simply अपने mouse का दोवा left क्लिक करें और इसको install कर लें यस करते हुए इस तरह से यह installed होने में ज्यादा समय नहीं लेता क्योंकि यह बहुत छोटा software है केवल 3 MB का software है और यह download होने में भी ज्यादा समय नहीं लगाता है इसके बाद मैं आप यहाँ पर finish पर क्लिक करें और इसको installed होने के बाद इसका जो interface है आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगा आप इस पर क्लिक करें देखिए इस तरह से कुछ आपके सामने आजागा अब यहाँ पर आप कई तरीकों से image file बना सकते हैं और image file से ही DVD यानि के bootable DVD आप बना सकते हैं क्योंकि मैं यहाँ पर एक folder से image file बनाने वाला हूँ तो मैं इस पर क्लिक करूँगा और यहाँ पर जो option दिख रहा है इस पर क्लिक करने के बाद जहाँ पर भी आपने उस folder को copy करने के बाद रखा है उसको select करें और यहाँ पर ISO file बनने के बाद आप जहाँ पर भी उसको रखना चाहते हैं यानि मैं desktop पर रखता हूँ और इसका नाम रखता हूँ मैं window 10 तो उसको यहाँ पर क्लिक करें इसके बाद में simply आप इस पाले option पर क्लिक करें इस तरह से आप yes पर क्लिक करें फिर से yes पर क्लिक करें और फिर से इसको permission दे दें अभी देखी यहाँ पर आपकी जो data थी उसकी ISO file बनना शुरू हो गया है तो मैं इसको थोड़ा fast forward कर देता हूँ देखिए यहाँ process complete होने के बाद यहाँ पर ok प्रेस करें और इस वाले बिंडो को close कर दें यहाँ पर देखिए एक बिंडो 10 के नाम से ISO file बनकर तयार हो गया है यहाँ है हमारी image file इससे हम तयार करेंगे bootable pen drive अब यहाँ पर देखिए इस तरह से एक image file बनकर आ जाएगे इसके लिए आपको एक software और download करना होगा जिसके बारे में मैं आपको बताता हूँ तो मैं यहाँ पर खोल देता हूँ अपना chrome browser इस तरह से यहाँ पर आपको एक software download करना है जिसका नाम है rufus और enterprise करें आपर सबसे पहला जो रहेगा उस पर आप click करें यहाँ पर देखिए थोड़ा scroll down जाने के बाद में आपको देखेगा download के नीचे rufus 3.5 portable इस पर click करें या फिर आप full version में download कर सकते हैं इससे उपर वाले पर click करें जैसे आप यहाँ पर click करोगे आपका setup इसके यहाँ नीचे आपका download होने लगेगा इस तरह से यहाँ डाउनलोड होने के बाद आप मैंने यहाँ पर पहले सी download करके रखा है तो मैं यहाँ पर आ जाता हूँ देखिए इस तरह से इसको आप open करें और yes की permission दे देए इस software का interface आपको इस तरह से दिखाई देगा इसको आपको install करने की कोई जरूरत नहीं यहाँ पर देखिए आपका जो आपने pen drive लगाया हुआ है वो है यहाँ पर show करेगा इसके बाद मैं आप किस वाले image से इसको boot कराना चाहते हैं यहाँ पर select करें open पर click करें यहाँ वाला partition scheme है यह यहाँ पर है GPT मगर 2019 से बाद में जितने भी computer से आ रहे हैं उनकी partition scheme आती है MBR तो आप हमेशा यदि आपका computer नया है तो आप इस पर click करने के बाद ही इसको ok करें और यहाँ पर start पर click करें तो यह यहाँ से आपको बारन गिरा है कि आपका जो data है वो lost हो जाएगा आपकी pen drive का अंदर जो data है वो lost हो जाएगा तो मैं यहाँ पर ok कर देता हूँ तो यह यहाँ पर pen drive को format करने के बाद देखिए इस तरह से यह यहाँ पर process शुरू हो जाएगा तो मैं इसको fast forward कर देता हूँ क्योंकि इसमें थोड़ा सा time लगता है तो मैं यह process होने के बाद आप से मिलता हूँ देखिए यहाँ पर जब आपका यह procedure पूरा हो जागा तो यहाँ पर ready लिखकर आपको दिखाए देगा अब इस procedure को आप यहाँ पर close कर सकते हैं इसके बाद जो आपने यहाँ पर bootable pen drive बनाया है उसको उस computer में लगाएं जिसमें आपको बिंडो को install करना है यहाँ पर दोस्तों इसकी screen को record नहीं किया जा सकता है इसलिए मैं अपने mobile के camera से इस screen को record कर रहा हूँ यहाँ पर थोड़ा दुंदलापन आशकता है पर मैं आपको हर चीज clear करा के ही चलूँगा यहाँ पर देखिए आपको मैं एक चीज बता दूँग बूटिंग दो प्रकार की होती है एक होती है cold boating और एक होती है hot boating जब आप computer on करते हो तो वह hot boating होती है और जब आप computer restart करते हो तो वह cold boating होती है तो यह जो आप window डालेंगे वह cold boating पर ही install होती है यानि आपको computer को on करने के बाद restart बटन दबाना पड़ेगा तभी यह window installed होगी अब मैंने यह computer start कर रखा है मैं इसको restart कर देता हूँ यहाँ पर जैसे आपका system restart होगा यहाँ पर आप F2 के बटन को बार बार प्रेस करें जिससे इसमें booting के option खुल जाएंगे देखिए अभी इस तरह से यहाँ पर आपको ऊपर में दिख रहा होगा boot का option इसमें आप अपने keyboard से right side के arrow में जाने के बाद आप यहाँ पर booting option में आ सकते हैं यहाँ से आप अभी नीचे जो first priority booting है इससे पहले यहाँ पर मैं बताता हूँ boot list option में हमेशा legency को ही रखें इसके बाद में यहाँ आप जो option दिख रहा है first boot priority इसमें हमेशा जब आप USB से इसको boot करा रहे हैं तो USB first में रखें और यदे आप DVD यानि यह वाले DVD oblique CD से आप इसको boot करा रहे हैं तो आप इसको first priority में select रखें इसमें इसको कैसे first priority में रखा जाता है मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर first priority को select करने के बाद आप enter press करें तो आप जिसको यहाँ पर select करेंगे वह first priority में चला जाएगा मैं यहाँ पर USB को रखता हूँ क्योंकि मैं USB से ही window installed कर रहा हूँ इसमें मैं enter press करता हूँ इससे यहाँ पर first booting priority में USB आ जाएगा इसके बाद में आप simply अपने keyboard में F10 प्रेस करें जिससे इसको save करने के लिए option आपके सामने खुल जागा और yes पर रखते हुए आप इसमें enter press करें इसके बाद में आप अपने keyboard में F12 प्रेस करें देखें यहाँ पर दिख रहा है बूटिंग option के लिए कुछ इस तरह से आपके सामने एक box खुल कर आएगा जिसमें आपको Legion C में first में दिखाएगा यहाँ पर USB story device तब यहाँ पर आप एंटर पेस करें जिससे आपकी window क्योंकि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ कि मैं अपने camera मैं अपने mobile के camera से इसको record कर रहा हूँ इसलिए थोड़ा दंदलापन आ सकता है यहाँ पर देखिए आपसे language चुनने के लिए पूछा जा रहा है तो मैं यह वाली English language चुन लेता हूँ और फिर next पर click करता हूँ और यहाँ से install नाव पर click करता हूँ अभी यहाँ पर setup start हो रहा है जो window का setup वो install होने के लिए start हो रहा है यहाँ पर आपको थोड़ा बेट करना होगा और कुछ भी छिड़ने की जरूद नहीं है अब यहाँ पर आपको कौन सा window installed करना है मेरे को माल लीजिए बिंड़ो टैन बॉलियम बाला में यहाँ पर नहीं मैं यहाँ पर retail बाले install करते हूँ इस पर लाने कबाद simply enterprise करें जिस से यह next में चला जाएगा window 10 pro यहाँ पर लिखा हुआ है देखिए यहाँ पर कुछ इसकी conditions है इसको आप accept करें और इस तरह से next बटन पर क्लिक करें इसके बाद में आप install window only advanced पर क्लिक करें custom में जाने के बाद यहाँ पर क्लिक करें अब देखिए यहाँ पर वह partition आपसे पूछेगा जिसमें आप window install करना चाहते हैं मैं यहाँ पर इसमें install करना चाहता हूँ तो पहले इसको में फॉर्मिट कर देता हूँ यहाँ पर ok कर देता हूँ तो जो बिंडो आपके में पहल बने हुए हैं इसलिए मैं इस बाले partition में बिंडू इंस्टॉल करना चाहता हूं तो मैं इसको select रखते हुए next पर click कर देता हूं अभी आपका बिंडू इंस्टॉल होना शुरू हो जागा यह थोड़ा सा time लेता है तो हम थोड़ा सा इंतिजार करते हैं यहाँ पर देखें यहाँ प्रोसेस पूरा होने के बाद अभी आपका computer restart होगा यहाँ पर आपको डरने की जरूरत नहीं है यह थोड़ा सा time लेता है और यहाँ पर pen drive या dvd का काम यहीं पर खतम हो जाता है चाहें तो आप जैसे ही आपका computer restart होगा आप उसको अलग निकाल के रख सकते हैं इस तरह से देखिए यह computer अभी restart हो रहा है और जैसे यह restart होगा आप अपनी pen drive को बड़े आराम से अलग निकाल सकते हैं अभी pen drive की जरूरत नहीं है या फिर dvd की किसी प्रोकार की जरूरत नहीं है दो तिन बार computer restart होने के बाद आपको कुछ interface इस तरह से दिखेगा यहां पर कुछ settings होती है आप skip करने के बाद यहां तक आप पहुंच सकते हैं इसके बाद में आप simply यहां पर देखेंगे कोई भी icon आपको नजर नहीं आता इसके लिए आपको यहां पर right click करना होगा और य okay करें और इसमें scroll down जाने के बाद इसको मैं पहले full screen कर देता हूं इसमें आप scroll down जाने के बाद आपको एक option मिलेगा जिस desktop icons इस पर click करें यहां पर देखिए आप computers और control panel यह दोनों या फिर जो भी आप यहां से लेना चाहतें network setting वगएरा आप यहां से ले सकते हैं और apply पर click करें और okay पर click करें इसके बाद आप इस बाली window को close करें इस तरह से देखिए आपके जो options हैं यहां पर आपको नजर आने लगेंगे मैं कुछ इस skin को set कर देता हूं देखिए इस तरह से अब यह आपका जो data है आपका computer इस तरह से काम करने लगे अब यहां पर देखेंगे आपका window यहां पर install हो चुका है और आपका data भी यहां पर आ चुका है तो इस तरह से आप window को install कर सकते हैं इसके बाद में हैं यहां पर जरूरत पड़ती है drivers की तो मैं आपको drivers के बारे मे में समझाता हूं यहाँ पर देखिए यदे आप इस ड्राइबर पैक सॉल्यूशन को ओफ लाइन डाउनलोड करना चाहते हैं रूम ब्राउजर में जाए और यहाँ पर लिखें ओफ लाइन ड्राइबर पैक यहाँ पर इसको एंटरप्रेस करें इस तरह से आपको यहाँ पर फश्ट में एक लिंक मिलेगा ड्राइबर पैक ओफ लाइन फुल यहाँ पर क्लिक करें और यहाँ पर देखिए ओप्सन आजागा डाउनलोड ड्राइबर पैक ओफ लाइन फुल यहाँ से क्लिक करने के बाद आप इसको पूरा ओफ लाइन पैक डाउनलोड कर सकते हैं जो भी इंस्टॉल करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप लिखें ड्राइबर पेक सॉल्यूशन देखें इस तरह से यहाँ पर इनकी फर्स्ट वेफसाइड आया रहागी इस पर क्लिक करें तो यहाँ से आप क्लिक करने के बाद आप ओनलाइन भी यहाँ से इनके ड्राइबर्स आराम से डाउनलोड कर सकते हैं मैंने आपको इसका एक इंटरफेस दिखाता हूँ देखें कुछ इस तरह से यहाँ पर यह आपके जो ड्राइबर्स लैप्टॉप के अंदर इंस्टॉल्ड नहीं है यहाँ फिर ओल्ड बर्जिन है उनको सर्च करने लग लैप्टॉप में पहले से ही पूरे ड्राइबर्स इंस्टॉल्ड हैं इसलिए इसने और ड्राइबर आर इंस्टॉल्ड बता दिया यहाँ पर आपके लैप्टॉप में यह कोई ड्राइबर इंस्टॉल्ड नहीं है तो यहाँ पर लिस्ट नमा जाते हैं और यहाँ से आप आराम से उन drivers को install कर सकते हैं तो इस तरह से आप window installation और उसके drivers का process पूरा कर सकते हैं तो दोस्तों मैं आसा करता हूँ कि आपको आज का यह हमारे वीडियो अच्छा लगा होगा और इसके बिसे में आप comment box में जरूर लखें यदे आपके पास ISO file नहीं है या फिर आपको यह जो driver pack solution है इसको download करने में दिक्कत आ रही है क्योंकि यह pack बहुत ज़्यादा MB का है यानि कि यह 20 GB का है इसको download करने में आपको दिक्कत आ सकती है इसलिए यदे आपको अगर इसको डाउनलोड करने में किसी भी प्रकार की दिक्कत आ रही है तो आप हमारे मेल के जरी हम से संपर्ख कर सकते हैं हम इस पैक को आपको उपलब्द कराने की कोसिस करेंगे और दोस्तों इसी तरह के वीडियो पाने के लिए आप इस चैनल के नीचे दिख रहे हैं लाल बटन को दबा कर इस चैनल को सस्क्राइब जरू करें जिससे कि हमारे आगे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी और इन वीडियो को अपने दोस्तों के साथ सेयर करें जै हिंद जै भारत